नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Neil Nitin Mukesh. सुनिए मेरी ज़िंदगी की कहानी Siddharth Kannan के साथ इनके यूट्यूब चैनल पर। And of course subscribe now.
ये दो भाइयों के बीच बातचीत है, इंटरव्यू इंटरव्यू कुछ नहीं है। मेरा भाई Tu Meri Aashiqui वीडियो के साथ, which is shot like a feature film, यहां पर बैठे हुए हैं। But I am going to walk down memory lane. Johnny Gaddar, jail, जब आज के जमाने में लोग कहते हैं कंटेंट क्रिएशन के बारे में कि देखो यू नो व्हाट, हम अलग करना चाहते हैं, हम रूल तोड़ना चाहते हैं, Neil Nitin Mukesh ने ये तोड़ दिया कितने साल पहले?
पंद्रह साल पहले।
पंद्रह साल पहले यानी देखा जाए आप ओजी हो, राइट?
जी। <laughs> मैं कभी-कभी जब बैठता हूँ और फिल्में देखता हूँ और जब मैं आज के न्यूज़ आइटम्स जब पढ़ता हूँ, मैं झूठ नहीं कहूँगा, मैं अक्सर अपने आप से कहता हूँ बीन that done that यार, टेल मी समथिंग न्यू।
है ना?
यानी आज, आज के young generation, of course fantastic actors all of them, but मैं you know maybe I tell you a few episodes, जैसे कुछ कहानियाँ बताऊंगा आपको, वो आप बता देना किसकी आप मैं बात कर रहा हूँ कहानी, वो आप समझ जाएंगे। बट फॉर एग्जांपल अगर uh, किसी uh, किसी कारण से किसी ने अपनी एक फ़ोटो लगा दी है जिसमें वो फुल मोंटी है और उसका तहलका मच गया है लोगों में, तो मैं बोलता हूँ मैंने ये कर लिया है, बट जब मैंने किया था वो ज़्यादा रेलेवेंट था। मैंने एक फिल्म jail के लिए ये किया था जहाँ मैंने अपनी फ्रंटल न्यूडिटी की थी, क्योंकि इस फिल्म में मुझे दर्शाना था। बट आज जब मैं बैठता हूँ और जब मैं देखता हूँ कि बस हम अटेंशन के लिए कुछ गिमिक्स कर रहे हैं, तो कभी-कभी दर्द भी होता है। बट जैसे आपने कहा, been there done that, 17 national award winning directors के साथ काम कर चुका हूँ। बहुत सारे ऐसे डायरेक्टर्स हैं, श्री राम राघवन सर, विशाल भारद्वाज जी, प्रदीप दादा जो हमारे आज बीच में नहीं हैं, मधुर भंडारकर साहब और और बहुत सारे कबीर खान साहब, जिनके साथ मुझे काम करके बहुत अच्छा लगा और काम करने का मुझे मौका दिया इन लोगों ने। तो जाहिर सी बात है कि जब जॉनी गद्दार जब जैसी ही जैसी फिल्म मेरी पहली फिल्म अगर हो, तो तब से लेकर आज तक मेरा हमेशा ये दिमाग में रहा है कि कुछ जब भी करूं, कुछ हट के करूं, कुछ इंटरेस्टिंग करूं और कुछ जो सिनेमा को और आगे बढ़ाए। जॉनी गद्दार पंद्रह साल पहले कौन कहता, जहां हर डेब्यू के बारे में लोग बात करते तो कहते आपके गाने में, आपके फिल्म में तो पांच गाने होने चाहिए, लैविश स्केल की रोमांटिक फिल्म होनी चाहिए। सब लोगों ने मुझे फ़ोन किया था, मुझे आज भी याद है, के मेरे पिताजी के इतने दोस्त हैं हमारी इंडस्ट्री में, जिन्होंने फ़ोन करके ये कहा कि यार नील क्यों कर रहा है ये, ये क्यों ऐसी फिल्म कर रहा है जिसमें यू नो मार धाड़ है, ऐसा कोई डेब्यू करता है? और मैं हमेशा नाराज़ हो जाता था घर पे बैठ के कि मैं एक आर्टिस्ट हूँ, मुझे ये पाबंदियाँ क्यों दे रहे हैं लोग, मुझे एंकर क्यों कर रहे हैं, क्या मैं एक गायक का बेटा हूँ इसलिए ये डाउट कर रहे हैं मुझ पे कि मैं एक्ट नहीं कर पाऊँगा, क्या मुझे मौका कोई देगा या नहीं देगा? तो जब ये सवाल मेरे जहन में इतने सारे उठते थे, मुझे एक फ़िल्म की भी उस समय तलाश थी जो पहली ही फिल्म में मैं लोगों तक ये कह सकूं कि भाई अब मैं एक्टिंग के मामले में आपको ये वापस सवाल नहीं उठाने दूंगा। ये पहली एक मेरी फिल्म है जॉनी गद्दार जिसमें मैं आपको बता सकता हूँ, और इसलिए मैं चुपचाप अपना काम करते गया। जहाँ इतने सारे बड़े पैमाने पे डेब्यूज़ उस समय हो रहे थे, एक हमारी छोटी सी फिल्म आई थी जॉनी गद्दार, मगर तहलका मचा दी उस समय। आज भी जब पहली बार मैं म्यूज़िक वीडियो अब कर रहा हूँ Tu Meri Aashiqui, तो बहुत सारे म्यूज़िक लेबल्स सामने आए, क्योंकि ये मेरे दादू का सौवा साल है, we completed hundred years of celebrating Mukesh ji. तो जाहिर सी बात है म्यूज़िक को लेकर सब लोग कह रहे थे कि नील तुम कुछ करोगे इस साल, मुझे भी करना था। कई सालों से लोग कह रहे हैं म्यूज़िक वीडियो करो, ट्रेंड में है, मगर क्योंकि ट्रेंड में है या कोई और कर रहा है, मैंने हमेशा ये माना नहीं है। मैं खुद एक ट्रेंड सेटर कैसे बनूं, मैं ये मानता हूँ। भले छोटा छोटे पैमाने पे हो या बड़े पैमाने पे, वो तो ऊपर वाले के हाथ में। बट ये जब गाना जब आया तो मुझे ज़ाहिर आई मीन वाकई में मुझे लगा कि इसमें कुछ तो है जो कि लोगों तक ये बात, दिलों तक इनके ये गाना जो है छू जाएगी।
I want to get back.
जी।
तुमने अपना क्लटर ब्रेक किया फिल्मों में, क्लटर ब्रेक किया म्यूजिक वीडियोस में। वापस यही कह रहा हूं कि जब आज के टाइम पे जब लोग रणबीर कपूर की बात करते हैं, कार्तिक आर्यन की बात करते हैं, बहुत सारे ऑल्टरनेट एक्टर्स आ चुके हैं, जेन्युइनली बिंदास डंके की चोट, क्या इंडस्ट्री तुम पे अनफेयर रही है? नहीं,
मैं मैं अनफेयर तो नहीं कहूँगा, मुझे मौके बहुत सारे मिले हैं, बट ये ज़रूर मैं कहूँगा कि आ, कहीं ना कहीं लगता तो ज़रूर है कि तीस फिल्म करने के बाद भी क्या मेरा स्ट्रगल जायज़ है। आज भी स्ट्रगल करता हूँ, आज भी फ़ोन्स उठाकर खुद बात करता हूँ लोगों से कि मुझे काम दे दो, अच्छा काम करना है, अच्छा काम करना है। आ, उसके आगे कुछ मुझे समझ नहीं आती। बट कभी-कभी एहसास होता है कि कि सत्रह सोलह सत्रह National Award winning directors के साथ काम करने के बावजूद, सारे हमारे जितने बड़े सुपरस्टार्स हैं उनके साथ काम करने के बावजूद भी हर बार मुझे ये प्रूफ करना पड़ता है क्या और क्यों? तो फिर मैं अपने आप से शायद अपने आप को कन्विंस करने लगता हूँ, शायद दौर बदल रहा है, शायद आज की जनरेशन को कन्वेंशनली गुड लुकिंग एक्टर्स नहीं अच्छे लगते, मैं अपने आप से कहते रहता हूँ। बट uh, मेरा ये नहीं मानना है, मैं एक्टर हूँ, मुझे आपने जितने चैलेंजिंग रोल्स दिए हैं मैंने हमेशा बखूबी निभाए हैं। कौन एक्टर सात खून माफ जैसी फिल्म करेगा इतनी शुरुआत में अपने करियर में? मैंने की। जहाँ मेरी इतनी बड़ी हिट थी न्यूयॉर्क, जो इतनी बड़ी कमर्शियल सक्सेस रह चुकी है, उसके होने के बावजूद भी जैसे ही मुझे फ़ोन कॉल आया था सात खून माफ़ के लिए, कोई एक्टर करने को शायद उस समय तैयार भी नहीं था, मगर मैंने चैलेंज इस्तेमाल का मौका उठाया। मैं नाराज़ तो नहीं कहूँगा कि अपनी इंडस्ट्री से हूँ, बट सिर्फ याद दिलाना चाहता हूँ कि मैं हूँ। कभी-कभी लगता है कि हाँ मेरे बारे में शायद भूल गए हैं, बट ये होता है कि उगते हुए सूरज को सलाम हमेशा लोग करते हैं, बट वही सूरज जो ढल गया है वो भी एक बार वापस आता ज़रूर है।
और मेरा भाई फाइटर है फॉर श्योर, बट दुख होता है नील, रियली?
दुख ज़रूर होता है, मैं आपसे झूठ नहीं कहूँगा। मैं भी इंसान हूँ, मैं भी एक कलाकार हूँ। एक कलाकार को आपने अगर अपने घर पे बिठा दिया और कला दिखाने का मौका नहीं दिया तो क्या एहसास होगा? आज आप पॉडकास्ट करते हैं, आज आप एक कंपेयर हैं, आज आपकी आवाज़ अगर दर्शकों तक नहीं पहुँचे तो कैसा लगेगा?
आई फील मिजरेबल भाई।
देन अगर मेरे दादाजी उस समय, मेरे पिताजी अपने ऑडियंस तक गा के अपनी आवाज़ नहीं सुनाते, चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो, चाहे लोगों को अच्छी लगे या नहीं लगे, बट इतने साल के बाद तो हमें लगता है कि हमारी ऑडियंस जब सामने से पूछती है सर आपकी फ़िल्म कहाँ है, हम आपको देखने का के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, तो ज़ाहिर सी बात है ऑफकोर्स लगता है। बट और फिर एक हंड्रेड परसेंट एक शिफ्ट आया है, अब वापस वो उम्मीद जगी है, अब ओटीटी का ज़माना आया है, तो बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड एक्टर्स थे जो मेरी ही तरह इस फिराक में बैठे होंगे कि हमारा मौका कब वापस आएगा, उन्हें मौके मिल रहे हैं, तो मैं भी अपने मौके का इंतज़ार अभी फ़िलहाल कर रहा हूँ।
आपने कहा कि बिना कोई गिला शिकवा के आपने फ़ोन उठाया, लोगों को फ़ोन किया, उनका रिस्पॉन्स क्या था और क्या वो आपको कटाने की कोशिश कर रहे थे कि नहीं, और कैसे कटाते?
देखिए, I don't I don't feel bad because everyone has to survive, you know, the industry is very cutthroat, everyone has their own reasons that they have to survive, you know, it's nothing personal. अगर आप uh, आपकी अगर गाड़ी चल रही है तो उस गाड़ी पे सब कूदना चाह रहे हैं, अगर आपकी गाड़ी कहीं रुक गई तो कोई धक्का देने कोई आपकी गाड़ी को नहीं आने वाला। तो मेहनत, संघर्ष तो लिखा है हर किसी के करियर में, हर किसी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखने जाएं तो वो होता है। हाँ, कभी कभार ऐसा ज़रूर महसूस होता है कि जो दोस्त हुआ करते थे वो कहाँ, शायद थोड़े वो भी गायब हो गए थे बीच में। बट मैं उसका बुरा नहीं मानता क्योंकि मेरा परिवार इतना स्ट्रांग है और मुझे इतना मेरे परिवार से इतना प्यार मिलता है, मेरे पिताजी, मेरी माँ, मेरी बीवी, मेरी बच्ची, मेरे भाई से, और जो मेरे कुछ खास दोस्त हैं, मेरे मित्र हैं जो मेरी इंडस्ट्री से हैं, वो आज भी मुझे वही इंकरेजमेंट देते हैं। और जैसे मैंने कहा कि कुछ लोग हैं जो मेरे टैलेंट की कदर करते हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि बस मुझे वो वापस एक मौका फिर मिल जाए। जी।
पर वो कौन से दोस्त थे जो गायब हो गए थे? इंडस्ट्री के दोस्त थे? I am gonna ask you upfront question, industry के दोस्त थे जो गायब हुए?
इंडस्ट्री के भी दोस्त गायब हो गए हैं, काफ़ी कुछ बाहर से जो इंडस्ट्री से नहीं बिलोंग करते, उन्हें लगता है कि स्ट्रगल का फेस चल रहा है। बट स्ट्रगल और ये दोस्तों से यही सवाल हमेशा मेरे दिमाग में आता है, जब मौका मिले तो मैं ज़रूर पूछना चाहूँगा कि आपसे कभी कुछ मांगा तो नहीं है ना? आपसे कभी कुछ मांगा होता तो आप डर जाते, मुकर जाते, आप गायब हो जाते। हम हम हमारे लाइफ को मैनेज कर रहे हैं। दोस्ती यारी, क्योंकि मैं एक ऐसा आदमी हूँ जो हमेशा अगर दोस्त होता है मेरा, मैं अपनी दोस्ती यारी मेंटेन करता हूँ चाहे कुछ भी हो जाए। मगर अब ये फिल्टरेशन का टाइम आ गया है और ख़ास तौर पे पैंडमिक के बाद मुझे एहसास होने लगा है कि कौन वाकई में आपकी ज़िंदगी में है और कौन आपके सपोर्टर्स हैं और कौन आपके सगे और असली दोस्त हैं और कौन आपके वेल विशर्स हैं।
क्या आपने फ़ोन उठाया, करण जौहर को फ़ोन किया, या वो डायरेक्टर्स जिनको आप अच्छी तरह जानते हैं उनको फ़ोन करके बोला you know I am a good actor, मैं अराउंड हूँ, मुझे काम क्यों नहीं देते? आप did you call up people like Karan?
मैंने <laughs> of course I've called many of them. They're very dear friends of mine. Not Karan and all in specific. I won't take any names. Mm. Karan's of course like family, and I love him. I respect him. His recent film, uh, you know, has come Rocket and Rani, uh, uh, Rocky Rani, and uh, I love the film. Uh, everyone was spectacular. In fact, has been cast by my cousin sister Shanu, who's a leading casting director. So I've, I've called Shanu, my, my sister, I've called many a times. I don't shy from calling people and asking. But I do understand that if the cinema in this, in the, and cinema has changed and has evolved and has, is they want to explore different uh, actors. You know, uh, I believe you throw a challenge towards an actor, he'll always be able to do it. For example, uh, जब सैफ अली खान साहब के करियर में एक एक दौर आया था, वो सारी रोमांटिक फिल्में कर रहे थे, तो एक टाइपकास्ट हो रहे थे वो हम तुम और वैसी ही फिल्में। पर फिर सडनली एक ओमकार आई, लंगड़ा त्यागी का किरदार उन्होंने निभाया, सडन परसेप्शन शिफ्ट। अब मेरे साथ हो क्या गया है, और मुझे ऐसा कभी-कभी लगता है कि मैं अपने करियर के शुरुआत से ही चैलेंजिंग रोल्स किए जा रहा हूँ, तो इसमें नयापन तो है नहीं कुछ। अब जो लोग जो पहले वो नहीं करते थे और अब कर रहे हैं, उसका वो ढिंडोरा पीट रहे हैं। और मैं हमेशा बैठ के ये बोलता हूँ कि मैं तो ये कर चुका हूँ भाई, यू नो, पहले ही कर चुका हूँ। बायोपिक हो तो वो भी कर चुका हूँ, ये हो तो वो भी कर चुका हूँ। अब ये ट्रेंड्स अब आ रहे हैं। तो I, I was a little ahead of its time, you know, whether it was films like David, Wazir, Saat Khoon Maaf, players also for that matter, you know, till date the, the, the people are there. But मैंने फ़ोन्स उठाए, रिस्पॉन्स आता है, मिलते हैं लोग, बट फिर वापस फ़ोन उठाना पड़ता है। <laughs> तो it's, it's, it, it is upsetting, but I, I take it with a pinch of salt. I have no one to blame with.
आप कभी डिप्रेशन में गए थे?
Of course, बहुत सारे, uh, मैंने तो इसके बारे में इनफैक्ट आपसे जिक्र भी किया था on a personal level, you are like a very dear friend and a brother, but uh, बहुत सारे मेरे फेजेस हुए हैं जहाँ ऊपर नीचे होते रहता है। इनफैक्ट uh, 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 jail एक ऐसी फिल्म थी जि-, जिसके लिए मैंने, uh, you know, I, I applied method acting as the process to move forward with. और जैसे ही वो फिल्म ख़त्म हुई उसके बाद, uh, मुझे हाल एक हल्का डिप्रेशन का फेज़ हुआ था, क्योंकि कैरेक्टर ऐसा था। तो मैं डिप्रेशन से वाकिफ़ था कि डिप्रेशन होता क्या है और वो फेज़ होता क्या है और इसमें से निकलना कैसे चाहिए और कौन इम्पोर्टेंट लोग हैं आपके सामने।
हाँ।
तो अब फ़िलहाल, अ, आई थिंक मैं ही नहीं बल्कि हर आर्टिस्ट जो घर पे बैठा था इस दो साल में पैंडेमिक में, वो एक डिप्रेसिव फेज से ही गुजरा है। अ, हम अपने आप से कितना भी कहें यार कि हमारे लिए तो हाँ यार एक अच्छा है ब्रेक मिल गया, मैं नहीं मानता कि किसी आर्टिस्ट को कभी अपनी लाइफ में ये कहना चाहिए कि I need a break.
But Neil, lafangey parindey के टाइम पे आपने कहा कि दीपिका आपकी फोर ए एम वाली फ्रेंड है।
हाँ जी, हाँ जी,
न्यूयॉर्क में आपकी बहुत अच्छी दोस्ती होगी katrina kaif के साथ।
जी, जी,
You are amicable guy, you you love making friends, you do.
या I love making friends, yes.
ये दोस्तों के साथ अभी भी टच में हो क्या? आप फोन करके दीपिका को बोल सकते हो, यू नो दीपिका आप अच्छा काम कर रहे हो, कैन वी कोलैबोरेट अगेन, ऐसे कर सकते हो?
You, uh, see, I respect everybody's, uh, you know, uh, status symbols, let's put it that way, and of course their, uh, their privacy, and of course their schedules. Uh, Deepika now is a married woman. I respect that. I'm a married man. I respect that. Once we formed a bond as a friendship, on, on a friendship level, there's never breaking that from my side to ever. And I think Deepika is such a gracious co-star, such a gracious woman, and a graceful woman that I don't think she'll ever not acknowledge a friendship that she has also made. You know, I think we all respect, uh, friends who've been there with us in our good and bad times, and, and have seen our growths and gone through the journeys of ups and downs.
बिल्कुल बुल्सआई।
तो शादी के बाद क्या कतरीना और दीपिका के साथ टच में नहीं हो कि नहीं?
हाँ जी। देखिए ये वही मैं जानता हूँ इनकी <laughs> हरकतें, वो यही सवाल पूछना चाह रहे हैं।
हाँ,
मैं, Katrina was there for my wedding. Deepika unfortunately was traveling and she sent her love. Of course, I've been for so many of her films and her screenings. I in fact just messaged Ranveer also. We are in touch. We are great friends, and my friendship for them will always, and love and respect for them will always be up there.
क्या बात है। माने ये वो इंसान है जो बैचलर डेज में भी उन कन्याओं के साथ टच में रहते हैं और बैचलर डेज के बाद भी कांस्टेंट है कि टच में रहता है खूबसूरत कन्याओं के साथ,
<laughs> I, I, I think, uh, if you surround yourself with good-looking and happy people, you remain like that. Now you know the reason why I'm like this, right?
Like this.
<laughs>
भाई तुम्हें क्या लगता है, क्योंकि कभी कभार कमेंट्स आते थे यार ये अंग्रेज दिखता है, ये फॉरेनर टाइप दिखता है, इनफैक्ट शायद यूएस इमिग्रेशन में भी तुमको रोका गया क्योंकि उनको लग रहा था कि तुम इंडियन नहीं दिखते हो, क्या ये तुम्हारे खिलाफ वर्क कर सकता है?
जी। Of course, I mean, मैंने आपसे कहा जो आज की, आज का जो कंटेंट शायद थोड़ा बहुत क्रिएट हो रहा है, uh, there, uh, every time there's a shift of content, you know, uh, there are some great shows being made, uh, for the OTT platforms like Mirzapur, Paatal Lok, uh, you know, which have some stalwart actors mm. like, uh, you know, Pankaj Tripathi ji, Ali, uh, Manoj ji, Family Man. ये सारे जितने भी शोज जो मैं देख रहा हूँ, but they're very rural, they're very, uh, you know, uh, you know, uh, mass centric in that sense. So somewhere I do feel that maybe on a casting level people might feel that, but, uh, but yet again I feel that that is, that is not a handicap. That shouldn't be a handicap for any actor. I think looks is very secondary. You know, uh, I mean, as much as an unconventional man can be put in a, in a glamorous film to, you know, and, and still complement it, and, and still, uh, made to look very nice and, and suave and rich. Similarly, a conventionally good-looking man can also, you know, lend as much support to an unconventional character in, you know, an unconventional film or a series. So I think that is definitely, uh, a handicap that's in the mind of, of, of the people who are there casting this. But I don't think as an actor that's a challenge I am not ready to face.
जब pathaan फिल्म हिट हुई थी, एक और वीडियो वापस वायरल होने लगा।
हाँ जी। अच्छा। <laughs> वो तो, वो तो वहाँ, वहाँ तो कुछ भी, अ, अ, खान साहब कुछ भी करें, अ, तो मेरा वीडियो वायरल हो जाता है।
जब pathaan यहाँ हिट होती है,
<laughs>
खान साहब कुछ भी करे, एक वीडियो पॉपअप होता है जो लेजेंडरी वाला of you throwing insults at Shah Rukh Khan.
Not at all. They were never insults. They were never meant to be. I love that man. He, I, the nation loves him. वो मस्ती कर रहे थे, मैं उनके साथ मस्ती कर रहा था। ये वो भी जानते हैं और मैं भी जानता हूँ।
पूरा स्क्रिप्टेड था बेसिकली ना।
वेल, आप कहोगे वो तो शायद मैं मानूँगा, चलो स्क्रिप्टेड कहना है तो वो कह लो, बट प्यार था। और जो हम जानते हैं और दर्शक भी जानना चाहिए कि हमारी इंडस्ट्री बहुत छोटी है, तो ज़्यादा समय कोई किसी से पहली बात तो नाराज़ नहीं रहे।
क्या वो लोग अपसेट थे आपके साथ उस टाइम पे?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
उन्होंने खुद ने कहा कि मस्ती करूँगा मैं, but it was also pre warning from him saying कि you know I will do masti with you, you do your masti with me. तो I said sir किस लेवल की मस्ती करनी है, तू जो सोच सकता है कर ले, छूट दी तो मैंने की। फिर बाद में उन्होंने ही बोला बढ़िया किया यार तूने। <laughs> So I will never never disrespect my elders first of all. I would never, anybody who knows me personally, first of all knows that I'm a Mukesh born, you know, I have the Mukesh blood in me. And the Mukesh family can never insult personally anybody uh, deliberately at all. And my respects are there for my elders, for my seniors, and no matter what my phase is, my peak of my career or my biggest downfalls of my career, I will still remain the same, as humble as ever. Yeah.
Game of Thrones तुमने कहा तुम कर रहे थे, तुम ट्रोल भी हुए थे,
No, I know. I, uh, I'm glad that I got trolled because I got so much publicity with that. <laughs> Let's put it that way. But I never said that. You know, unfortunately, that was miscontoured by uh, some uh, journalist who went and misunderstood what was being interpreted.
क्या था एग्जैक्ट?
There was Prem Ratan Dhan Payo की फिल्म में जो एक्शन डायरेक्टर थे, उन्होंने games of Game of Thrones पे एक स्टंट का सीक्वेंस उन्होंने भी डायरेक्ट किया था। तो जब सलमान भाई और मेरी स्वॉर्ड फाइट की सीक्वेंस थी तो उन्होंने हमें ट्रेन किया था। तो उस समय उन्होंने मुझे ऐसी एक तारीफ़ की थी कि जिस किस्म से तुम काम कर रहे हो ऐसा लगता है कि तुम्हें गेम ऑफ थ्रोन्स में होना चाहिए। और मैंने भी बस उतना ही कहा था कि ये जो है ये डायरेक्टर हैं, और मैंने मस्ती में उनसे कहा है कि मुझे games of throne Game of Throne में कास्ट कर लो। माफ़ कीजिएगा, उस समय मैंने गेम ऑफ थ्रोन्स शुरू भी नहीं की थी। ये तो बवाल होने के बाद मैंने गेम ऑफ थ्रोन्स देखनी शुरू की कि भैया इतना बवाल हो रहा है, इतना बड़ा शो है वाकई में, चलो मैं भी देख लेता हूँ। और उसका जाहिर सी बात है पूरा शो देख लिया, बहुत बड़ा फ़ैन हूँ। बट मेरी एक स्मॉल एनेक्डोट को किसी और ने कहा कि Neil Nitin Mukesh कह रहे हैं कि वो गेम ऑफ थ्रोन्स कर रहे हैं, जो कि मैंने कभी लाइफ में बोला ही नहीं था।
आ, देखा जाए तो you had your ups, your downs, you made friends, you lost friends, पर आपका और कपूर खानदान का रिश्ता बहुत सॉलिड रहा है बहुत सालों से।
जी जी,
क्या आप कह सकते हो कि रणबीर भाई जैसा है रणबीर कपूर, करीना बहुत खास दोस्त है, आलिया वैसे ही है आपके साथ?
ऑफ कोर्स जी। So you know Ranbir, no matter whether we meet, you know, कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं जो uh, जहाँ आप छोड़ते हैं वहीं से पिकअप कर लेते हैं। तो पहली तो शुरुआत मैं करूँगा मेरे दादा और राज कपूर जी से। तो उनका जो भाईचारा था, जो एक रिश्ता था, जब मेरे दादाजी इस दुनिया से चल बसे तो राज कपूर साहब ने ये एक अपने इंटरव्यू में कहा था कि मैं तो सिर्फ मांस का एक पुत, अभी पुतला रह चुका हूँ, मेरी तो आवाज़, मेरा मेरी रूह चली गई है मुकेश जी में। तो वही प्यार चिंटू अंकल में, ऋषि कपूर साहब में और मेरे पिताजी में मैंने देखा। और जब ऋषि अंकल, जब चिंटू अंकल हमें छोड़ के गए तो मुझे उतना ही दुख हुआ जितना शायद रणबीर को हुआ होगा, और उतना ही दुख मेरे पिताजी को हुआ जब मेरे पिताजी के सगे भाई मेरे चाचा जी चल बसे। तो इतना गहरा अपना परिवार का रिश्ता है, प्यार है, और जाहिर सी बात है वही प्यार जो है रणबीर में भी है मेरे लिए, मेरे लिए भी है, मुझ में है रणबीर के लिए भी। ऑफ कोर्स बहुत बिजी है, बहुत बड़ा स्टार है, बहुत अच्छा एक्टर है, बहुत हमारी नेशन में, नेशन को बहुत सारी ऐसी सॉलिड फिल्म्स दे रहा है। तो मिलना इतना अक्सर नहीं होता जितना पहले बचपन में हुआ करता था या हम लोग कॉलेज में साथ में थे। बट अब भी जब भी मिलते हैं बस वहीं से हमारी शुरुआत हो जाती है जब हमने छोड़ी थी। वो वापस वही प्यार, वही वार्मथ, वही गले मिलना, वही एक हाथ के छू जाने से ही महसूस होता है कि वो प्यार अब भी बरकरार है और पूरे परिवार में अब भी वही प्यार है।
और वैसा ही बॉन्ड आलिया के साथ भी है?
Alia, uh, you know, I, I really like uh, Alia, first of all, as an actor. I've not met her many a times, uh, especially after the, uh, them getting married and her becoming a mummy. Uh, we went through this whole pandemic where everyone was so far apart. So I haven't been able to bridge that gap with her. I hope that someday I get to, uh, you know, spend some time with her and, uh, you know, maybe she understands the importance of uh, uh, the Mukesh family and the Kapoor family as well.
Wow, Golmaal वापस कर रहे हो कि नहीं?
Uh, Golmaal अगर रोहित सर बुलाएं तो of course, why will I not want to be a part of uh, uh, Rohit sir's film? I love the man. He's uh, he is one of my most favorite directors. मेरे बहुत ही दिल के करीब हैं और uh, इतने सॉलिड सॉलिड बंदे हैं। uh, हमेशा एक you know he is like a pillar of support for the entire industry. और मैं जानता हूँ कि अगर मैंने उनसे फ़ोन करके कहा या अगर उन्होंने इंटरव्यू देख लिया और मैंने कहा कि रोहित सर प्लीज़ मुझे काम दे दो, वो शायद दे भी दें। तो बस उम्मीद कर रहा हूँ कि मुझे इस लायक समझे कि वो वापस कास्ट करें।
कभी कोई बड़ी फिल्म में आपको ओवरनाइट रिप्लेस किया गया?
जी नहीं, थैंक गॉड फॉर दैट. ऐसी काफ़ी खबरें आई थी प्लेयर्स के टाइम पे, कुछ हमारे प्रेस रिपोर्टर्स, हमारे भाई साहब वहाँ पे कुछ नाराज़ थे क्योंकि कुछ एक आध इंटरव्यूज़ जो उन्होंने चाहा था कि मैं उनको दूँ कंट्रोवर्शियल, मैं नहीं दे पाया क्योंकि मैं वैसा हूँ नहीं, मैं कंट्रोवर्सीज़ से काफ़ी दूर भागता हूँ। तो वो काफ़ी नाराज़ थे, तो उन्होंने एक कंट्रोवर्सी अपनी क्रिएट करनी चाहिए थी और ये कहा था कि Neil Nitin Mukesh नहीं जानते बट प्लेयर्स में उनका किरदार जो है रिप्लेस कर दिया गया है। और मैंने कहा अच्छा भाई, मेरा साइनिंग अमाउंट तो आ गया है, स्क्रिप्ट तो मेरे हाथ में है और मैं रिहर्सल्स कर रहा हूँ, ये खबर मुझे पहुँचने से पहले किसी और तक कैसे पहुँची? तो sometimes I used to feel that, but but never after that. God bless, never has had that happened. Only one point, uh, I was very excited and I had announced a film of mine uh, with Tigmanshu Dhulia, which was a film called Saheb Bibi and Gangster. I love Tigmanshu as a director. Unfortunately एक फिल्म थी जो हम करते करते नहीं हम uh, कर पाए। उसके बाद उन्होंने ये मुझे फिल्म ऑफ़र की थी और मैंने अपने बचपने में यार एक्साइटमेंट में, बहुत साल पहले की बात है, मैंने जाके अनाउंस कर दिया कि मैं ये फ़िल्म कर रहा हूँ। और फिर उन्होंने फ़ोन करके कहा कि नील मैं शायद ये नहीं कर पाऊँगा तेरे साथ, क्योंकि जो किरदार फाइनली लिख के आया है वो एक थोड़े ओल्डर कैरेक्टर का है और फिर इरफान सर ने ये कैरेक्टर निभाया था और ऑब्वियसली जो इरफान सर ने किया वो तो कोई नहीं कर पाता। मैं बहुत खुश था तिग्मांशु सर के लिए और इरफान सर के लिए, बट कभी कभी वो दिल में वो हमेशा बात रह गई थी कि काश मुझे मौका मिलता तिग्मांशु सर के साथ काम करने का। वो एक ऐसे डायरेक्टर हैं जो मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर मौका मिले करूँ।
भाई आखिरी सेगमेंट सिट के का अंगार, are you ready brother?
सिट के अंगार, ओ या
Alright. Deepika Ranveer, Alia Ranbir, Katrina Vicky, Bollywood जोड़ी you love the most.
हाँ, wow,
एक ही नाम भाई, no diplomacy.
not at all. Uh, you know, I think uh, I think I really, really enjoy seeing uh, uh, Ranveer and Deepika. Yeah, to be very honest, मैं बताऊँ क्यों? क्योंकि जितनी दीपिका यू नो काम और कैजुअल और uh, थोड़ी यू नो कंजर्वेटिव है, उतना ही फ्लैम्बॉयंट और एनर्जेटिक रणवीर है। So they complement each other and they balance that equation really well. You know, I won't lie, but I also am very fond of the other two couples that you're seeing, just as couples. So it's very tough a question because I'm very fond to see uh, a Ranbir, uh, you know, settle down with uh, Alia, and uh, you know now they have a baby girl. So I'm I'm very emotional about that. That uh, a man who you call me uh, call as my brother, you know, the, from the Kapoor family, also has a baby girl. I also have a baby girl. So there's a yeah, you have your baby girls who I love.
I also baby girls. <laughs>
So, you know, you understand the emotion behind men who have their baby girls. So I think um, I think that's a fantastic.
आप राहा से नहीं मिले अभी तक ना?
नहीं, अभी तक राहा से मेरी मुलाकात नहीं हुई। I am hoping to meet her soon. But Also to say that I'm very fond of Vicky as a person. I know him very, uh, strongly. I love him. He's a very dear friend. And of course, Katrina is one of my most favorite co-stars. So I'm so happy for her in general. You know, she's done so well in her career and now in her personal life. She couldn't have, uh, gotten a better husband than Vicky. He's such a young, nice, cultured boy and comes from such a lovely family.
Deepika, Katrina और प्रियंका, योर फेवरेट को स्टार, एक नाम लेना भाई।
Oh, I think definitely अगर एक नाम लेना हो तो, uh, I think just for the sheer fun that we had on a film, I think Katrina would be that one co-star that I thoroughly enjoyed working with. क्योंकि न्यूयॉर्क करते समय जो हम सब तीन चार महीने न्यूयॉर्क में थे, फिलाडेल्फिया में शूट कर रहे थे, तो एक किस्म का बॉन्ड बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया था और बहुत सारे ऐसे मेमोरीज हैं जो कि लाइफ लॉन्ग रहेंगे और कोई हिला नहीं पाएगा।
प्रभास या तलपति विजय?
वाह वाह, टफ वंस यार। सिड, बहुत नाराज़ हूँ आपसे। मुझे लगा मुझे लगा आप, आप मेरे साइड पे हैं, बट, uh, प्रभास जी के साथ भी काम करके अच्छा लगा और विजय सर के साथ भी।
अरे मेरी जान, भाई नहीं पूछेगा तो कौन पूछेगा? एक नाम।
एक नाम कहूँ तो, uh, uh, Vijay sir, uh, is very conservative, very reserved and very you know polished man. तो उनके साथ मस्ती इतनी नहीं कर पाया मैं, uh, क्योंकि उनकी इज्जत भी बहुत करता हूँ। बट प्रभास के साथ, uh, एक, uh, बॉन्ड था, एक he is a, he is a very relaxed person also in general, and I was very humbled and very honoured कि a man of his stature right after Baahubali, जब हम साहो कर रहे थे, उन्होंने खुद ने जो जिस किस्म से आइस ब्रेक किया जब हम, अ, दुबई में, अबू धाबी में शूट कर रहे थे, उनके जेस्चर से मेरे दिल को वो एकदम से छू गए हैं। मेरे परिवार में मैं हमेशा कह सकता हूँ, अ, और कहता हूँ कि मेरी माँ, मेरी बीवी, मेरी सारे जितनी भी लड़कियाँ और लड़के भी, मेरे पिताजी भी प्रभास के बहुत बड़े फ़ैन हैं। तो it was a dream come true for all of them that I when I worked with, uh, Prabhas on, uh, on Saaho for sure. Yeah.
Last question, 3 AM friend कौन है इंडस्ट्री से?
Uh, there's a gentleman called Sid Kanan, who I think is my 3 a.m. friend. But सिर्फ ये बहुत, uh, डर लगता है कि जब मैं फ़ोन करके इनसे बात करूं तो वो मेरी सीरियसनेस को नहीं समझ के ना कुछ ना कुछ एक जोक ज़रूर मारेंगे। तो मैं, मुझे वो 3 ए एम पे इन्हें फ़ोन करके बहुत डर लगता है कि यहाँ पे भी इनकी हंसी मजाक शुरू होगी। But I tell you this for jokes apart, This man out here is a friend for a friend, and he's one of the most genuine people that I've ever met. And तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया अदा आपका मैं करता हूँ कि आपने हमेशा मेरी इतनी इज़्ज़त की है, सपोर्ट किया है, मुझे इतना प्यार दिया है, और मैं आपके पूरे परिवार की और आपको भी उतना ही प्यार करता हूँ, उतनी ही इज़्ज़त देता हूँ।
अरे मेरी
बहुत बहुत शुक्रिया इसका।
रुलाओगे क्या पगले इंटरव्यू के एंड में?